नमस्कार, Bhavna rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज हम aloo sem ki sabji बनाएंगे जो बहुत ही स्वादिष्ट और स्वाद टेस्टी लगती है। तो आइए देखते हैं, बनाना इसको शुरू करते हैं। और आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर सेम ले लिए हैं और इसको अच्छे से हमने पहले वॉश कर लिया था, उसके बाद हमने इसको कपड़े पर रखकर अच्छे से सुखा लिया, यानी कि पोंछ लिया है। और अब हम इसको काटेंगे। तो इसको काटने का सबसे अच्छा तरीका है इस तरीके से दोनों कोनों से खींचना है ताकि इसके जो तार हैं वो निकल जाए और खाने में ये जो तार है वो नहीं आए। ये देखिए इस तरीके से इसके तार निकलते हैं तो वो मुंह में आते हैं तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगती है दोस्तों। तो इस तरीके से ये देखिए इसके जो तार होते हैं वो हमें निकालने होते हैं और उसके बाद हमें इसको कट करना होता है। तो चलिए फटाफट से देखते हैं इसको। और इसके बाद हमें इसको कट कर लेना है। ध्यान रखिएगा इसके अंदर कीड़े ना हो, इस बात का ध्यान रखिएगा और अच्छे से इसको पहले चेक कर लीजिएगा। तो आप देख सकते हैं हमने सारे के सारे सेम कट कर लिए हैं और अभी यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के आलू भी कट कर लिए हैं और इसको भी हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काटा है। और अब चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर कढ़ाई में हमने जैतून का तेल डाला है दोस्तों, आप इसकी जगह पर सरसों का भी तेल डाल सकते हैं। तो इस तरीके से तेल थोड़ा गर्म हो जाए उसके बाद जीरा डाल देंगे और जीरे को थोड़ा सा भुनने देते हैं। जीरा भुन जाए उसके बाद हमें अच्छे से एक बार इसको चम्मच से हिलाने के बाद इसके अंदर हमें डालना हींग पाउडर डाल देना है दोस्तों। और हींग पाउडर डालने के बाद हमें डायरेक्ट इसके अंदर आलू डाल देने हैं और आलू को हमें एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से भुनना है मीडियम फ्लेम पर। जितना हम आलू को इस स्टेज पे भुनेंगे उतना ही बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो हमें एक मिनट तक अच्छे से भुनने के बाद इसके अंदर धनिया पाउडर भी डाल देना है साथ में और मसाले भी साथ साथ में डालते रहना है। तो हल्दी पाउडर डाल देते हैं। यहाँ पर धनिया पाउडर का इस्तेमाल हमने एक चम्मच किया था और आधी चम्मच हमने यहाँ पर हल्दी पाउडर का इस्तेमाल किया था दोस्तों। और अच्छे से इसको भून लेना है। करीब करीब एक से डेढ़ मिनट तक हमें इसको भूनना है। दोस्तों चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें और ऐसे ही नए नए वीडियोज़ आपको मिलते भी रहेंगे। और अब इसको ढककर रख देते हैं करीब करीब एक मिनट के लिए। बस एक मिनट बाद हम इसको खोलेंगे और आप देख सकते हैं एक मिनट हो चुका है दोस्तों। ये जलना नहीं चाहिए, इस बात का ध्यान रखें, गैस को कम रखें, अधिक गैस ना रखें। अब इसके अंदर हमें डालना है सेम। तो कटे हुए सेम इसके अंदर हमें डाल देने हैं और अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। अब इसके अंदर हम डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार, ये देखिए, और अच्छे से मिक्स भी करते जाना है बीच बीच में। साथ में ही लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। हमने यहाँ पर हरी मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया है दोस्तों। अमचूर पाउडर डाल देते हैं एक चम्मच और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहे तो हरी मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों।
तीखा कम या ज़्यादा अपने अनुसार आप रख सकते हैं। अब अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और इसके बाद इसको करीब करीब पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने देना है। तो चलिए पाँच से छः मिनट कर इसको ढककर रख देते हैं और छः मिनट बाद इसको खोलते हैं। लेकिन बीच बीच में इसको चलाते रहिएगा, एक आध दो बार आप चला लीजिएगा। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से अच्छे से इसको मिक्स कर लेना और एक आध आलू को हमें दबा कर देख लेना है कि आलू हमारे अच्छे से सॉफ्ट हैं या नहीं। अब इसके अंदर गरम मसाला डाल देते हैं। तो एक चम्मच हमने यहाँ पर गरम मसाला इसके अंदर डाल दिया है और अच्छे से इसको भी मिक्स कर लेना है। अब इसके अंदर हम डालेंगे नारियल का बुरादा। जी हाँ दोस्तों, ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आप पसंद करते हैं तो डालिएगा ज़रूर और नहीं पसंद करते तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अगर आप इस सब्ज़ी को रसीली बनाना चाहते हैं तो थोड़ा इसके अंदर पानी भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर इसको सूखी सब्ज़ी बनाई है, इसलिए मैंने यहाँ पर पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। तो आप देख सकते हैं अब इसको एक बाउल के अंदर निकाल देंगे और ऊपर से थोड़ा सा नारियल का बुरादे से गार्निश कर देंगे दोस्तों। तो आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए ये स्वादिष्ट सब्जी का आनंद ज़रूर लें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।